हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. जैसा कि आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा, मुझे तो काफ़ी शॉकिंग लगा, शायद आपको भी लग रहा होगा कि क्या conceive periods के बिना भी कर सकते हैं, ऐसा होता है क्या? अब इसका आंसर आप जब तक सुनो उसके पहले मैं एक आपको छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ मेरे वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कुछ बताने वाली हूँ। और एक और रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं कोई भी अपडेट डालूंगी तो आपको ज़रूर मिलेगी। और एक और रिक्वेस्ट है कि बहुत सारी जो लेडीज़ मेरा चैनल देखती हैं जो कि pregnant हैं या pregnancy conceive करने वाली हैं या फिर उनकी डिलीवरी हो रही है, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि अभी लॉकडाउन का पीरियड चल रहा है, तो लॉकडाउन के पीरियड में भी बहुत सारे लोगों की डिलीवरी हुई है। तो अपनी कुछ भी डिलीवरी की एक्सपीरियंसेस जो भी आपको लगता है आपके साथ अच्छा हुआ या थोड़ा सा डिफ़िकल्ट सिचुएशन रहा, एनीथिंग जो भी आप मुझसे शेयर करना चाहते हैं, मैं आपकी कहानी अपने चैनल पे आपका नाम लेके अगर आप चाहो तो मैं पब्लिश ज़रूर करूंगी, क्योंकि आपके थ्रू में भी बहुत सारे लोग, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स, उनका भी कुछ बेनिफिट हो जाए। इसलिए अगर आप चाहते हैं अपनी स्टोरी मुझे भेजना तो प्लीज़ मुझे मेल ज़रूर करिएगा। मैं मेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी या फिर आई बटन पे भी दे दूंगी, तो आप ज़रूर चेकआउट करिएगा। और वैसे भी मेरी कम्युनिटी टैब आप ज़रूर देखिए, उसमें भी बहुत सारी अपडेट्स मैं देती रहती हूँ। तो बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो जैसा कि मैंने बताया कि क्या periods के बिना pregnancy conceive कर सकते हैं, तो ये है इसका बहुत बड़ा जवाब है हाँ। सुन के आश्चर्य आपको बहुत लग रहा होगा, लेकिन ये सच बात है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जब डिलीवरी होती है उसके बाद जो postpartum recovery होती है वो एटलीस्ट सिक्स वीक्स तक चलती है और डॉक्टर्स भी आपको ग्रीन सिग्नल सिक्स वीक्स के बाद ही देते हैं। लेकिन क्या आपने सोचा है कि क्या रिकवरी जो होती है वो अगर ज़्यादा लंबी से लंबी अगर चले तो 24 वीक्स तक भी जा सकती है, और अगर कम शॉर्ट ड्यूरेशन की बात की जाए तो 4 वीक्स तक भी रिकवरी हो जाती है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि फोर वीक्स से लेके 24 वीक्स तक अगर postpartum आपकी चल भी रही है उस दौरान भी आप pregnant हो सकते हैं। जी हाँ, अगर आपकी रिकवरी हो भी गई है उसके बाद भी अगर आपको periods नहीं आया है, that doesn't mean कि आप conceive नहीं कर सकते हैं। तो जो लोग अपने सेकंड pregnancy के बारे में अभी नहीं सोचना चाहते हैं, आपकी जैसे फर्स्ट डिलीवरी हो गई, आप कुछ गैप रखना चाहते हैं, तो please right from the beginning आप precautions का यूज़ करें, नहीं तो आपको पता चलेगा कि आप pregnant हो और विदाउट आपके periods तो आए ही नहीं और आप pregnant हो गए। तो ये बहुत सारे लोगों के साथ हुआ है और बहुत सारे लोगों के मन में ऐसी भी मिथ्स रहती है कि अगर आप ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं तो आपके periods नहीं आएंगे और periods नहीं आएंगे तो आप conceive भी नहीं करोगे, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता है। आप breastfeeding करा भी रही हैं तब भी आप ओवुलेट करती हैं और तब भी आपकी periods भी आते हैं और आप मे बी conceive भी कर जाओ। आइडियली अगर देखा जाता है कि जो डॉक्टर्स होते हैं वो आपको जो नेक्स्ट pregnancy है उसके लिए एटलीस्ट आपको वन ईयर या फिर एटीन मंथ्स तक का वक्त बहुत सुटेबल आइडल होता है। उसके बाद आप नेक्स्ट pregnancy के बारे में सोचें, क्योंकि देखिए फर्स्ट बेबी से आप तुरंत आपकी शरीर इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं होती है, उसे भी बहुत न्यूट्रिएंट्स और बहुत स्ट्रेंथ की ज़रूरत होती है, स्टेमिना की ज़रूरत होती है, ताकि आप जो नेक्स्ट pregnancy है उसको आप conceive करें। तो आइडियली आपको 18 मंथ्स तक का गैप ज़रूर रखना चाहिए, उसके बाद ही आप pregnancy के बारे में सोचें। और होप आपको मेरा ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर तो कर ही दीजिएगा और वीडियो पूरा देखने के लिए thank you so much. और जैसा कि मैंने बताया कि अपने एक्सपीरियंसेस दिल खोलकर मुझे आप मेल कर सकते हैं, ये बहुत ही कॉन्फिडेंशियल मेल रहेगा, वो सिर्फ मैं ही चेक करती हूँ। आपकी कहानी कुछ भी ऐसे लगे जो मुझे सीखने मिले, जो अदर pregnant लेडीज़ को सीखने मिले या एनी एक्सपीरियंसेस, वो मैं ज़रूर अपने चैनल पे पब्लिश करूँगी, उसके ऊपर वीडियो बनाऊँगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल के साथ जुड़ जाइए और बहुत अच्छा लगता है आप लोग मुझे इतनी अच्छी अच्छी कमेंट्स करते हैं, दिल से धन्यवाद। Thank you so much for watching.